चलिए मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ आप लोगों को। 7.1 में एनसीईआरटी का टेंथ क्लास का क्वेश्चन नंबर सिक्स का थर्ड पार्ट लेके आया हूँ। सिक्स के दो पार्ट मैंने करा दिए हैं, उसमें आप लोगों को डायग्राम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बताना था। रेक्टेंगल है, रेम्बो रोम्बस है, क्वाड्रिलेटर है, पैराग्राम है, पैरेललोग्राम, ठीक, वो आपको डिस्टेंस पे कवर करना है, उसके रूल्स याद होने चाहिए तभी क्वेश्चन हो सकता है। तो सबसे पहले हम इसका डायग्राम बना लेते हैं, डायग्राम के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन होगा। सबसे पहले मैं डायग्राम ड्रा किया, डायग्राम ड्रॉ करने के बाद नाम दे दिया ए बी सी डी। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे डायरेक्ट लिख रहा हूँ distance of distance of A B की निकालेंगे तो ये ए हो जाएगा, ये बी सी डी दिख रहा होगा, मैंने छोटा लिखा है वहाँ पे। पर्सनली यहाँ पे इक्वलिटी यहाँ पे लगाएंगे, अंडर रूट के अंदर डायरेक्ट कर रहा हूँ, फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ, फार्मूला बार बार मैं नहीं लिख रहा हूँ, आपको लिखना है कॉपी में जब क्वेश्चंस करेंगे वहाँ पे फार्मूला लिखने के बाद ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मैं फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट कर रहा हूँ, विशेष ध्यान दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या लिखा, ये यहाँ पे हमने लिखा फोर माइनस सेवन का whole square plus five minus six का whole square equal to under root के अंदर थ्री माइनस थ्री का whole square plus minus one का whole square equal to under root के अंदर थ्री का nine plus one equal to under root ten. I hope समझ में आया होगा क्वेश्चन। आगे देखते हैं, ऐसे निकालते हैं हम यहाँ पे distance of B C, distance of B C निकालेंगे, अंडर रूट लगा दिया, अंडर रूट लगाएंगे तो यहाँ पे seven minus seven minus four का whole square plus six minus three का whole square equal to under root के अंदर थ्री का होल स्क्वायर प्लस थ्री का whole square equal to nine plus nine equal to under root के अंदर एटीन। थर्ड देखते हैं, थर्ड देखते हैं क्या हो जाएगा। थर्ड में हमारे पास डिस्टेंस निकाल रहे हैं, थर्ड डिस्टेंस कह रही है हमारे पास सी डी, डिस्टेंस ऑफ क्या लिखेंगे यहाँ पे, हम लिख रहे हैं यहाँ पे distance of C D, distance of C D निकालेंगे तो डिस्टेंस ऑफ सी डी निकालेंगे। मैं फिर पुनः रिपीट कर रहा हूँ, मैं रूल्स नहीं लिख रहा हूँ, रूल्स के अकॉर्डिंग आप लिख लेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन लगा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे अंडर रूट के अंदर मैंने वैल्यू पुट किया, अंडर रूट के अंदर फोर माइनस वन का whole square plus three minus two का whole square equal to under root के अंदर आ जाएगा थ्री का होल स्क्वायर प्लस वन का whole square equal to under root के अंदर nine plus one equal to under root ten. Fourth निकालते हैं, फोर्थ कह रहा हमारे पास, फोर्थ में क्या हो जाएगा, distance of D A, distance of D A under root के अंदर चल रहे हैं, distance of D A under root के अंदर चलेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए वन माइनस फोर का whole square plus two minus five का होल स्क्वायर। तो अंडर रूट के अंदर यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री का whole square plus minus three का होल स्क्वायर। I hope समझ में आ रहा होगा, दिख रहा होगा आप लोगों को, स्पष्ट समझ में आ रहा है ना, आवाज़ आ रही है। आगे चलते हैं, यहाँ पे अंडर रूट के अंदर माइनस थ्री का नाइन हो जाएगा, माइनस थ्री का नाइन होगा plus nine equal to under root eighteen. ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास फोर साइड निकल चुकी हैं। फोर साइड में क्या हो जाएगा, टू साइड इक्वल है, टू साइड इक्वल है, वहाँ पे two side equal, two side equal दो चीज़ें हो सकती है, या आपके पास पैरेललोग्राम होगा या समांतर चतुर्भुज होगा या आयत होगा। समांतर चतुर्भुज आयत दो कंफ्यूजन की बात है, इनको हम निकालने के लिए क्या करेंगे, अब डायगोनल की सहायता लेते हैं। डायगोनल में यदि डायगोनल इक्वल हैं तो आयत हो जाएगा, डायगोनल अनइक्वल हैं तो समांतर चतुर्भुज होगा। तो हम डायगोनल निकालते हैं, डायगोनल कैसे निकालते हैं, यहाँ पे डायगोनल देखते हैं। डिस्टेंस ऑफ डायगोनल लिख लीजिएगा। डिस्टेंस ऑफ हमने निकाला A D A C, distance of हमने निकाला distance of A C, A C निकालेंगे तो वही लगाते हैं। ए सी में देखिए क्या लिखेंगे, अंडर रूट के अंदर ए सी, ए और सी के यहाँ पे पॉइंट लिख लेता हूँ। ए के हमारे पास फोर फाइव और सी के फोर कामा थ्री, ठीक है, चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखेंगे हम यहाँ पे फोर यानी कि फोर माइनस फोर का whole square plus five minus two three का होल स्क्वायर, तो ये अंडर रूट के अंदर जीरो प्लस टू का होल स्क्वायर अंडर रूट के अंदर फोर इक्वल टू टू। अगला निकालते हैं हम यहाँ पे distance of, distance of other diagonal, distance of A यानी कि distance of B C, B C मतलब हमारे पास वैल्यू यहाँ पे रख देते हैं। दूसरा डायगोनल की बात कर रहा हूँ, दूसरा डायगोनल है सेवन सिक्स और सेवन सिक्स के बाद नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे बी डी निकालेंगे। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा बी डी, यहाँ पे डायगोनल हो जाते हैं हमारे पास सेवन सिक्स वन टू, दो डायगोनल हैं, अंडर रूट के अंदर निकालेंगे तो हमारे पास सेवन माइनस वन का whole square plus six minus two का whole square equal to under root के अंदर सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे thirty six plus sixteen under root के अंदर यहाँ पे प्लस कर दिया, कितना आ जाएगा यहाँ पे two fifty two under root के अंदर। अब देखिए लिखने के बाद हम लोग यहाँ पे ऐसे लिखते हैं where A B equal to है, ए बी इक्वल टू हमारे पास है सी डी के and B C equal to A D के। तो यहाँ पे हमारे पास देखिए आप यहाँ पे ये दोनों, ये दोनों इक्वल हैं, ये यहाँ पे ये लाइन, ये पॉइंट, ये पॉइंट इक्वल हैं, तो यहाँ पे हमने इक्वल का साइन लिख दिया, ये दोनों इक्वल हैं तो इक्वल लिख दिया, इसलिए और हमारे पास डायगोनल, डायगोनल अनइक्वल, तो यहाँ पे A C equal to B B D नहीं है, डायगोनल अनइक्वल हैं, तो इसलिए now A B C D is a parallelogram. ये लिखना वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन आखिरी में सॉल्व करेंगे वहाँ पे लिखना है, नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाता है, हाफ मार्क्स काट जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन करा रहा हूँ सेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन करा रहा हूँ। सेवन क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन नंबर सेवन डालता हूँ यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि एक पॉइंट दे रखा है हमारे पास, कोई भी पॉइंट है यहाँ पे एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस के पॉइंट है यहाँ पे, पॉइंट दे रखा है हमारे पास, इसको हमने ओ पॉइंट दे दिया। ओ पॉइंट से ओ पॉइंट के coordinate हमारे पास एक्स कमा जीरो हैं, एक्स कमा जीरो हैं, तो यहाँ पे दो डिस्टेंस हैं, एक डिस्टेंस ए, ए हो गई, एक डिस्टेंस यहाँ पे बी, ठीक। तो इन दोनों की डिस्टेंस इक्वल है, यानी कि यहाँ पे और इसकी दोनों की डिस्टेंस इक्वल है। या हम ऐसे बना सकते हैं, देखिए ये यहाँ पे दिया, ये ये पॉइंट है, ये पॉइंट, दोनों की डिस्टेंस इक्वल है, यहाँ पे कॉर्नर हो सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास इसके coordinate क्या है, x comma zero. I hope समझ में रहा होगा। यहाँ पे दे रखा है टू कामा माइनस फाइव और यहाँ पे माइनस टू कामा नाइन, ये या इसे लिख दें, यहाँ पे हमने लिखा टू माइनस फाइव, यहाँ पे माइनस टू नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों डिस्टेंस इक्वल हैं, दोनों डिस्टेंस इक्वल हैं, तो x की वैल्यू फाइंड करनी है। x की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, दोनों डिस्टेंस इक्वल हैं तो दोनों डिस्टेंस ऑलवेज इक्वल होंगी, इक्वल होंगी ना, तो इसलिए हम दोनों डिस्टेंस के फार्मूला लगा देते हैं। कैसे, यहाँ पे देखिए डायरेक्ट लिख रहा हूँ, डिस्टेंस ऑफ, डिस्टेंस ऑफ क्या, O B equal to distance of किसका, ओ ए। I hope समझ में आ रहा होगा, आ रहा ना। तो यहाँ पे हम फार्मूला लगाते हैं डिस्टेंस ऑफ ओ बी का, ओ बी लगाएंगे तो यहाँ पे X one minus X two का होल स्क्वायर करेंगे plus Y one my plus Y two का होल स्क्वायर इक्वल टू इक्वल टू करेंगे तो इधर हो अंडर रूट के अंदर, तो यहाँ पे इधर लिखता हूँ ओ ए के ओ ए का हो जाएगा वो भी x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए दोनों तरफ स्क्वायर है, पहले हम दोनों तरफ स्क्वायर बहुत सारी स्क्वायरिंग कर देते हैं। स्क्वायर करने पर ये पूरा स्क्वायर, पूरे का स्क्वायर है ना इधर, तो हमारे पास हो जाएगा x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर इक्वल टू यहाँ बचेगा x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इतना सॉल्व हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, वैल्यू पुट कर देते हैं। वैल्यू पुट करेंगे, देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारे पास टू माइनस एक्स का whole square plus minus five minus zero का होल स्क्वायर इक्वल टू, आगे चलते हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए एक्स माइनस माइनस यहाँ पे प्लस टू का whole square plus zero minus nine का होल स्क्वायर। I hope समझ में आ रहा है क्वेश्चन आप लोगों को। अब हम क्या करते हैं, इस वाले का होल स्क्वायर ओपन कर देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा four plus x square plus plus यहाँ पे माइनस हो जाएगा माइनस फोर एक्स प्लस यहाँ पे देखिए ये फाइव है तो फाइव का मतलब twenty five, twenty five equal to इधर x square plus four plus two four plus four x plus eighty one. I hope समझ में आ रहा होगा। आप देखिए प्लस यहाँ है, प्लस यहाँ पे एक्स स्क्वायर इधर, एक्स स्क्वायर इधर, तो ये एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर ये कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर यहाँ से, फोर यहाँ से कैंसिल आउट। अब यहाँ पे देखिए ये माइनस का है, ये प्लस का है, ये कैंसिल आउट नहीं होगा, तो यहाँ पे इसको इधर लेके आ जाएं, किधर लेके आएँ, इसको इधर लेके आ जाते हैं, तो हम इसको इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, minus four x minus four x equal to eighty one minus twenty five, इन दोनों को प्लस कर दिया, minus eight x equal to, इसमें से माइनस करिए कितना बचेगा, सिक्स, सिक्स जाएगा यहाँ पे सेवन, सेवन से टू गया फाइव। I hope समझ में आ रहा होगा। अब हमारे पास x equal to fifty six upon eight minus का x equal to minus seven answer. I hope आप लोगों को समझ में आया हो, तो यहाँ पे लिख देंगे x equal to minus seven answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस करेंगे तो समझ में आएगा, नहीं तो दो स्टेप में करेंगे। बुकेस मेथड में बहुत लेंथी क्वेश्चन है, बहुत अच्छा मेथड बताया मैंने। क्वेश्चन देखिए, सॉल्व करिए, अच्छा लगे लाइक करिए। Seven point exercise seven point one का question number eight, question number eight क्या कह रहा है मैं समझा रहा हूँ हिंदी में। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है दो बिंदु हैं, एक डिस्टेंस दे रखी है, यहाँ पे जैसे एक पॉइंट है, ये पॉइंट दे रखा है, ये लाइन है, यहाँ से इस लाइन के पॉइंट यहाँ पे दे रखे हैं टू कामा माइनस थ्री, ये ए पॉइंट हो गया, ये बी हो गया। बी के coordinate दे रखे हैं दस वाई, इनके बीच की डिस्टेंस, डिस्टेंस दस दे रखी है, तो यहाँ पे वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, क्या होगी, समझ आ रहा है बात। हमने क्या कहा, यहाँ पे टू पॉइंट के बीच की डिस्टेंस दे रखी है, दो पॉइंट दे रखे हैं, उसमें एक पॉइंट का वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, सीधे वही क्वेश्चंस लगा देंगे जो हमारे पास है। डिस्टेंस ऑफ गिवन, क्वेश्चन तो लिखना चाहिए, given distance equal to ten, यहाँ पे X one equal to three, X two equal to ten, Y one equal to minus three, Y two equal to Y. ठीक, समझ में आ रहा है बात। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, क्या हो जाएगा हमारे पास, distance of, distance of A B equal to under root के अंदर, अंडर रूट के अंदर फार्मूला लगा दीजिएगा, X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पे क्या हो जाता है टेन इक्वल टू क्या आएगा, अंडर रूट के अंदर टू माइनस टेन का whole square plus minus three minus Y का होल स्क्वायर। अब इसको इधर लेके आ जाते हैं होल स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा टेन का स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पे एट माइनस एट का square plus minus three plus minus three minus Y का होल स्क्वायर। अब इसका होल स्क्वायर ओपन कर देंगे, यहाँ पे हो जाएगा सौ equal to sixty four plus यहाँ पे ये दोनों प्लस प्लस हो जाएंगे, तो यहाँ जाएगा nine plus Y square plus six Y. अब इनको इधर लेके आइए, देखिए इनको इसमें प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, सभी ये हो जाएगा सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री होगा ना, तो यहाँ पे hundred minus seventy three, hundred minus seventy three equal to Y square plus six Y. ऊपर चलते हैं यहाँ पे आगे, तो हमने इसको इसमें से माइनस किया, कितना बचेगा twenty seven, twenty seven equal to Y square plus six Y, या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं Y square plus six Y minus twenty seven equal to zero. इसके फैक्टर कर दीजिएगा, फैक्टर करेंगे Y square plus nine Y minus Three y minus twenty seven equal to zero, तो इसलिए y कॉमन ले लिया, y plus nine minus three common लिया, y plus nine equal to zero. यहाँ पे y प्लस नाइन ऑलवेज पूरे दोनों में कॉमन है, तो यहाँ पे y minus three equal to zero. Now y minus three equal to zero, y equal to three. Again y plus nine equal to zero, y equal to minus nine. तो यहाँ पे आंसर आया हमारे पास y equal to three and minus nine. दोनों वैल्यू ले सकते हैं, थ्री और माइनस नाइन। आई होप समझ में आया क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, करते रहिए, देखते रहिए वीडियो।
क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, सेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि एक पॉइंट है, एक पॉइंट क्यू से डिस्टेंस दे रखी है पी की और आर की, तो दोनों डिस्टेंस इक्वल दे रखी है, इक्वल, इक्वल डिस्टेंस पर दो पॉइंट हैं, तो उसमें पहले दूसरे पॉइंट की वैल्यू निकालनी, जैसे हमने क्वेश्चन अभी कराया था नाइन्थ वाला, नाइन्थ वाला बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, नाइन्थ के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन मैंने जैसे कि डायग्राम बनाया है, ये क्यू है, इसकी डायरेक्शन इसकी डायरेक्शन बिल्कुल इक्वल है और फाइंड करना है, फिर ये पी यहाँ पे फाइंड करना है, find the Q P and P R, ये दो डिस्टेंस फाइंड करनी है, ठीक है। वो डिस्टेंस निकालने के सबसे पहले हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालना है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस यहाँ पे लिख देंगे गिवन क्वेश्चंस या according to questions, according to questions, questions कह रहा है, क्या कह रहा है देखिए यहाँ पे कह रहा है डिस्टेंस ऑफ, लिख रहा हूँ distance of Q P equal to distance of Q R. I hope समझ में आ रहा होगा, मैंने डिस्टेंस ऑफ दोनों इक्वल है, अकॉर्डिंग क्वेश्चंस लिख दिया, दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, हमारे पास रूल होता है अंडर रूट के अंदर X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर इक्वल, नेक्स्ट में इसके लिए X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। आई होप समझ में आया होगा क्वेश्चंस क्या कह रहा है। क्वेश्चंस कह रहा है हमने दोनों के रूल्स इक्वल कर दिए, अब वैल्यू पुट कर देते हैं। वैल्यू पुट करने के बाद हमारे पास दोनों तरफ स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, दोनों तरफ स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाता है। तो यहाँ पे हम वैल्यू, हाँ, फार्मूला लिखने के बाद, फार्मूला लिखने के बाद, रूल्स लिखने के बाद अकॉर्डिंग क्वेश्चंस कर रहा हूँ। अंडर रूट के अंदर ये कह रहा है जीरो माइनस फाइव का square plus वन माइनस थ्री है प्लस थ्री हो जाएगा का whole square equal to under root के अंदर जीरो माइनस एक्स का whole square plus one minus six का होल स्क्वायर। आगे चलिए, अंडर रूट दोनों तरफ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा इसका स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव, ये इसका प्लस सिक्सटीन इक्वल टू यहाँ पे कितना हो जाएगा देखिए x square plus twenty five, twenty five इधर से आएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा x square equal to sixteen, x equal to plus minus four. तो एक्स की दो वैल्यू आ गई प्लस माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे, इधर ऊपर लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास x equal to plus minus four, तो यहाँ पे coordinate इसके हो जाएंगे फोर कामा सिक्स, एक हो जाएगा माइनस फोर कामा सिक्स, ठीक, दो coordinate हो जाएंगे। एंड या और लिखेंगे, या ये या ये, ठीक, दो coordinates में दोनों पे हम डिस्टेंस निकालते हैं। फाइंड किसकी करनी है, सबसे पहले फाइंड करनी है डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ, ये कह रहा है distance of, distance of Q P equal to under root के अंदर क्यू पी, तो यहाँ पे वही हो जाएगा क्या, जीरो माइनस फाइव का square plus one plus three का square equal to minus five का स्क्वायर अंडर के अंदर प्लस फोर का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर्टी वन का होल स्क्वायर। ये आ गया इसका। अगले अगेन निकालते हैं, अगेन क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास distance of, distance of Q R, Q R का डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट मैं फार्मूले में रख रहा हूँ, आपको फार्मूला ऊपर लिखना है, कई बार मैंने बता दिया, x one x one minus लिखना है, एक्स वन एक्स टू, ठीक है, उसको होल स्क्वायर लिखने के बाद ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमारे पास क्या आ जाएगा अंडर रूट के अंदर, देखिए हमने लिखा जीरो प्लस माइनस फोर का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस वन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू ये आ जाएगा प्लस माइनस कुछ भी हो तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन प्लस यहाँ पे ट्वेंटी फाइव तो ये आ जाएगा हमारे पास अंडर के अंदर फोर्टी वन। I hope समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन ये नहीं निकालना था, निकालना क्या हमारे पास P distance of P R, P R के लिए निकालेंगे तो हमारे पास फाइव यहाँ पे क्या है देखिए, फाइव प्लस माइनस फोर का होल स्क्वायर, समझ आया, प्लस माइनस फोर का whole square plus again minus three minus six का होल स्क्वायर, अंडर रूट के अंदर हमने यहाँ पे पहले प्लस रखा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन का स्क्वायर, coordinate लिए हमने five comma minus three minus four comma six, इसके डिस्टेंस निकाल रहे हैं तो यहाँ पे नाइन हो गया प्लस नाइन का स्क्वायर यानी कि eighty one plus eighty one, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन बाहर आ जाएगा अंडर रूट टू। ठीक है, ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगेन निकालते हैं पॉइंट किसी के लिए, distance of P R point हो जाएंगे five minus three four six के लिए, दो पॉइंट है दोनों के लिए निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अंडर रूट के अंदर दिख रहा है ना, तो यहाँ पे फाइव माइनस फोर का whole square plus minus three minus six का होल स्क्वायर अंडर रूट के अंदर वन प्लस नाइन का स्क्वायर माइनस हो जाएगा माइनस नाइन का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर one plus eighty one under root के अंदर एट्टी टू। ठीक है, तो I hope answer आ गया आप लोगों को सभी क्वेश्चंस, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आता है। धन्यवाद। बिंदुओं की डिस्टेंस एक पॉइंट एक्स कामा वाई है, उससे एक डिस्टेंस यहाँ पे कह रहा है एक्स कामा वाई, ये एक पॉइंट दे रखा है यहाँ पे ए पॉइंट है, यहाँ से distance six comma three comma six है। ए पॉइंट से डिस्टेंस बी की थ्री कामा सिक्स पॉइंट पे है बी। अगला कह रहा है ए, यहाँ पे ए बिंदु से बी बिंदु के निर्देशांक दी coordinate यहाँ पे माइनस थ्री फोर है, लेकिन इनके क्वेश्चंस क्या कह रहे हैं, but distance are all equal, distance are equal always, distance equal कह रहा है, क्वेश्चन डिस्टेंस इक्वल कह रहा है, तो इसका इक्वेशन फाइंड करना है, इक्वेशंस क्या आएगी उस पर डिपेंड कर रहा है। तो इक्वेशंस के लिए हम क्या लिखेंगे, पहले हम निकाल लेते हैं डिस्टेंस ऑफ, देखिए distance of A B equal to under root के अंदर एक्स माइनस थ्री का whole square plus Y minus six का होल स्क्वायर, ये इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है, again distance of A C equal to under root के अंदर एक्स प्लस थ्री का whole square plus y minus four का होल स्क्वायर इक्वेशन सेकेंड। यहाँ पे फिर लिखते हैं according to question, according to questions क्या कह रहा है, a distance of, distance of A B equal to always distance of A C. दोनों डिस्टेंस इक्वल हैं तो अकॉर्डिंग क्वेश्चन पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे अंडर रूट के अंदर एक्स माइनस थ्री का whole square plus y minus six का whole square, again A C value रखते हैं स्क्वायर रूट के अंदर एक्स प्लस थ्री का whole square plus y minus four का होल स्क्वायर, ठीक है। Again both side squaring, both side squaring करेंगे, स्क्वायर स्क्वायर गायब हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, देखिए एक्स माइनस थ्री का whole square plus y minus six का whole square equal to x plus three का whole square plus y minus four का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इनको इधर लेके आ जाते हैं, दूसरे मेथड से करा रहा हूँ आप लोगों को, बहुत आसान क्वेश्चन हो जाएगा। देखिए हम क्या करते हैं, इसको इधर लेके आ जाते हैं, इधर लेके आएंगे एक्स को एक्स के साथ, एक्स माइनस थ्री का whole square minus x plus three का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर प्लस, प्लस यहाँ से कर रहा हूँ, प्लस क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे y माइनस सिक्स का whole square minus y minus four का होल स्क्वायर। क्वेश्चन कर लिया, इस पे इसके आगे दो रूल्स हो जाते हैं, या आप इसके परफेक्ट स्क्वायर खोल लें, परफेक्ट स्क्वायर खोल लीजिएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोलिएगा, या इसमें a plus b a minus b लगा दीजिएगा। तो मैं a plus b a minus b लगा रहा हूँ, a square plus b square का होल स्क्वायर नहीं खोल रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। तो हमने यहाँ पे लगाया है, इसको क्या करेंगे, देखिए x minus three plus x plus three, एक ब्रैकेट में, सेकेंड में हो जाएगा x minus three minus x minus three, bracket close, ठीक। आगे हमारे पास क्या हो जाता है, अगेन देखिए हमारे पास हो जाएगा plus y minus six plus y minus four, एक ब्रैकेट में, सेकेंड में हो जाएगा y minus six minus y plus four equal to zero. I hope समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे ये थ्री, ये थ्री कैंसिल आउट, यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स, इसमें x x cancel out, minus का सिक्स मल्टीप्लाई माइनस का सिक्स, प्लस इसमें देखिए यहाँ पे हमारे पास हो जा रहा है ये वाई ये वाई, टू वाई माइनस का टेन, ब्रैकेट क्लोज्ड, इसमें वाई से वाई कैंसिल, यहाँ पे माइनस का टू, माइनस का two equal to zero. Again चलते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहे हैं, मल्टीप्लाई कर लिया हमने, ट्वेल्व एक्स, ट्वेल्व एक्स आ गया, माइनस इस माइनस को यहाँ भेज दिया, माइनस टू को अंदर भेजें, four y minus plus twenty equal to zero. ठीक है, इसको हमने फोर से डिवाइड कर दिया, फोर माइनस से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा three x plus y minus five equal to zero. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग इसको परफेक्ट स्क्वायर खोल के भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम खोलते हैं, इसको खोल के दिखा रहा हूँ। जैसे आप करेंगे एक्स माइनस थ्री का whole square equal to x square plus nine minus six x, ऐसे सभी को खोलिएगा, फिर प्लस माइनस करिएगा, सॉल्व करिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन आ जाएगा। नहीं आएगा कमेंट में पूछिएगा, बताते हैं। अगले एक्सरसाइज के लिए तैयार रहिए, बहुत अच्छी अगली एक्सरसाइज है। Thank you, धन्यवाद।